आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे, इनका नाम है fakhruddin ali ahmed और ये हमारे देश के पांचवें राष्ट्रपति रहे हैं। और आप देखेंगे कुछ और पिक्चर इनकी देख लीजिए। ये आप देखिए हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की तस्वीर है। ये आप लोग इनके बगल में fakhruddin ali ahmed को देख रहे हैं और ये आप देखें फखरुद्दीन अली अहमद का परिवार है। तो आज हम लोग इनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इनका पारिवारिक बैकग्राउंड देखेंगे, इनकी शिक्षा के बारे में बात करेंगे, इनका जो शुरुआती कैरियर रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे, देश की आज़ादी में क्या योगदान रहा है, जेल भी गए उस पर भी बात करेंगे, इनका जो राजनीतिक सफर रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। अगर हम लोग बात करें fakhruddin ali ahmed के जन्म की, तो आप देखें 13 मई 1905 को पुरानी दिल्ली के हौज काजी इलाके में इनका जन्म होता है। इनके पिता का नाम कर्नल जलनूर अली अहमद और दादा का नाम खलीलुद्दीन अहमद था और उनकी माता का नाम रुकैया रुकैया था। उनकी मां दिल्ली के लोहारी के नवाब की बेटी थी। fakhruddin ali ahmed ने 9 नवंबर 1945 को 40 वर्ष की उम्र में अबीदा हैदर के साथ निकाह किया, यानी कि शादी की। अबीदा हैदर के वालिद का नाम मोहम्मद सुल्तान हैदर जोश था। यह अंग्रेजी हुकूमत की सिविल सर्विस में थे और बेगम अबीदा का जन्म हरदोई उत्तर प्रदेश में 17 जुलाई 1923 को हुआ था। निकाह के समय इनकी आयु 22 वर्ष थी और इनके शौहर इन, इनसे कितने 18 वर्ष बड़े थे। और आप देखेंगे देह से विका विवाह देर से विवाह होने के बावजूद इनका दम दंपत्ति जीवन सफल रहा। इन्हें तीन संतानों की प्राप्ति हुई। प्रथम संतान के रूप में इन्हें पुत्र प्राप्त हुआ जिसका नाम परवेज अहमद रखा गया। दूसरी संतान पुत्री थी जिसका नाम समीना रखा गया और सबसे छोटी संतान के रूप में पुत्र का नाम दुरेज अहमद रखा गया। fakhruddin ali ahmed की शरीके हयात अबीदा बेगम सुलझे विचारों वाली एक शिक्षित महिला थी और फाइन आर्ट्स में इनकी काफी रुचि थी। वह सांस्कृतिक गतिविधियों में भी उत्साह से भाग लेती थी। अबीदा बेगम ने इंदिरा इंदिरा कांग्रेस के टिकट पर बरेली उत्तर प्रदेश सीट से चुनाव लोकसभा का उपचुनाव भी जीता था और जून 1981 में सांसद निर्वाचित हुई थी। लोकसभा सदस्य के रूप में उन्होंने बरेली की जनता में अपनी विशिष्ट साख बनाई। इस कारण बरेली की ही संसदीय सीट से वे पुनः उन्नीस सौ चौरासी में लोकसभा में पहुंची थी इनकी पत्नी। देखिए लोकसभा सदस्य की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि टोटल लोकसभा में कितनी सीटें हैं, अभी वर्तमान में 543 सीटें हैं। इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 25 साल है तो आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। आपकी उम्र 18 साल है जो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे। अगर हम लोग fakhruddin ali ahmed की शिक्षा की बात करें तो अली अहमद की प्रारंभिक शिक्षा उत्तर प्रदेश के गोंडा में सरकारी हाई स्कूल से पूरी हुई, लेकिन 1918 में पिता का तबादला दिल्ली हो गया तो वे दिल्ली गए, आ गए और उस समय अहमद सा, अहमद सातवीं कक्षा के छात्र थे। 1921 में उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय लाहौर से मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। उसके बाद उन्होंने प्रसिद्ध स्टीफन कॉलेज में दाखिला लिया। इसके कुछ समय बाद ही वे उच्च अध्ययन के लिए इंग्लैंड चले जाते हैं और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के अंतर्गत उनका दाखिला सेंट कैथरीन कॉलेज में होता है। 1927 में fakhruddin ali ahmed ने स्नातक स्तर की शिक्षा ली। 1928 में विधि की शिक्षा इन्होंने ग्रहण की और विधि की डिग्री लेने के बाद भी भारत लौट आते हैं और पंजाब हाईकोर्ट में वकील के तौर पर काम करने लगते हैं, नामांकित हो जाते हैं। अगर इनके करियर की बात करें तो फखरुद्दीन फखरुद्दीन अली अहमद को बचपन से ही खेलकूद में काफ़ी रुचि थी। स्कूल और कॉलेज स्तर पर उन्होंने हॉकी तथा फुटबॉल में प्रतिनिधित्व किया। इसके अतिरिक्त उन्होंने उन्हें टेनिस, गोल्फ, शिकार की भी रुचि थी। वे असम फुटबॉल संघ और असम क्रिकेट संघ के भी अध्यक्ष रहे। वे असम स्पोर्ट्स काउंसिल के उपाध्यक्ष भी रहे। एशियन लॉन टेनिस संघ के, के साथ इनका संबंध बाद में भी बना रहा। कालांतर में इनकी रुचि ब्रिज खेल में भी हो गई थी। और आप देखेंगे अहमद अपने पिता के मित्र मोहम्मद शफी, जो पेशे से एक एडवोकेट थे, उनके सहयोग में आकर एक सहयोगी के रूप में विधि व्यवसाय करने लगे। लेकिन कुछ समय बाद पिता की प्रेरणा से fakhruddin ali ahmed चले कहाँ असम चले जाते हैं और उन्होंने अपने गृह राज्य की गुवाहाटी हाई कोर्ट में विधि व्यवसाय आरंभ किया। कुछ समय बाद इन्हें बड़ी सफलता भी प्राप्त हुई थी। फिर आप देखेंगे फखरुद्दीन उच्चतम न्यायालय में बतौर वरिष्ठ एडवोकेट के रूप में काम करने लगे। और फिर आप देखेंगे आगे कि fakhruddin ali ahmed के पिता कर्नल जलनूर अली अहमद एक राष्ट्रवादी शख्स थे, लेकिन स्वयं फखरुद्दीन अली ने उनके एक कदम आगे रहते हुए 1931 में अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता प्राप्त कर ली। और देखिए कांग्रेस पार्टी की बात करें तो पहले देश की आज़ादी के रूप में एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी देश को आज़ाद कराने के लिए 28 दिसंबर 1885 में। इसके संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। और आप देखेंगे इसके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। 1937 में वे असम लेजिस्लेटिव असेंबली में सुरक्षित मुस्लिम सीट से निर्वाचित हुए, लेकिन तब वह एक स्वतंत्र उम्मीदवार की हैसियत से असेंबली में पहुंचे थे। फिर आप देखिए जवाहरलाल नेहरू की सलाह पर उन ही उन्होंने स्वतंत्र उम्मीदवार के तौर पर स्वयं को नामांकित किया था। वे पहले जवाहरलाल नेहरू के नजदीक आए, उसके बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस से इनकी अंतरंगता बढ़ गई और जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें कांग्रेस की कार्य समिति का सदस्य भी बनाया। 1964 से आप देखिए 1974 तक यह कार्य समिति और केंद्रीय संसदीय बोर्ड में भी रहे हैं।
फिर आप देखिए 1938 में जब गोपीनाथ बोरदोलोई के नेतृत्व में असम में कांग्रेस की संयुक्त सरकार बनी तो fakhruddin ali ahmed को वित्त एवं राजस्व मंत्रालय का कार्यभार सौंपा गया। वित्त और राजस्व विभाग का दायित्व संभालते हुए उन्होंने विशिष्ट एवं उल्लेखनीय सफलता प्राप्त की तथा राज्य की वित्तीय स्थिति में अपेक्षित सुधार भी किया। फिर आप देखिए 15 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुख्यमंत्री गोपीनाथ ने राज्यपाल को अपना पत, अपना त्यागपत्र दे दिया और इस कारण वित्त एवं राजस्व मंत्री के रूप में उनका कार्यकाल काफी कम संक्षिप्त रहा है फखरुद्दीन, fakhruddin ali ahmed का। इनकी जेल यात्रा की बात करें तो महात्मा गांधी के नेतृत्व में जब सत्याग्रह आंदोलन शुरू हुआ तो fakhruddin ali ahmed ने भी उसमें भाग लिया। इस कारण अंग्रेज सरकार ने उन्हें 13 अप्रैल 1940 को गिरफ्तार करके एक वर्ष के लिए जेल में डाल दिया और रिहा होने के सम, हो, होने के कुछ समय बाद उन्हें सुरक्षा कारणों से दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया और इस बार इन्हें अप्रैल 1945 तक साढ़े तीन वर्ष जेल भुगतनी पड़ी। तो आज आप लोग जो आज़ादी देख रहे हैं ना, इतनी आसानी से नहीं मिली। इनके राजनीतिक करियर में अगर आप देखें तो 11 फरवरी 1946 को गोपीनाथ बोरदोलोई के नेतृत्व में असम में कांग्रेस सरकार बनी, लेकिन इस बार के चुनाव में fakhruddin ali ahmed हार गए थे। परंतु कांग्रेस के अनुरोध पर उन्होंने असम के एडवोकेट जनरल का पदभार संभाला और उन्नीस सौ बावन तक इस पद पर वो बने रहते हैं। उन्नीस सौ बावन में उन्हें राज्यसभा की सदस्यता प्राप्त हुई और राज्यसभा की देखिए क्या है कि कुछ को आपके राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते हैं और बाकी सदस्यों का चुनाव आपके विधायकों के द्वारा होता है और ये संसद में पहुंचते हैं। 1955 में वह भारतीय वकीलों के शिष्टमंडल का नेतृत्व करते हुए सोवियत संघ भी गए और संसद में देखिए तीन भाग होते हैं संसद के, एक राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने यूएनओ में भारतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किया। यूएनओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ की बात हो रही है। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद फखरुद्दीन अली अली अहमद असम विधानसभा में निर्वाचित हुए। उन्हें असम राज्य की बड़ी जिम्मेदारियां दी गई। अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने वित्त, कानून और पंचायती पंचायत विभागों को भी संभाला। फिर आप देखिए उन्नीस सौ बासठ में वे दोबारा असम विधानसभा में पहुंचे। इन्हें मंत्रिमंडल में स्थान भी प्राप्त हुआ, लेकिन उन्होंने स्वैच्छिक आधार पर स्थानीय स्वायत्त सरकार से त्यागपत्र दे दिया। उन्नीस सौ चौंसठ में यह सोवियत संघ के निमंत्रण पर मास्को मॉस्को पहुंच गए और बासी में इन्होंने जापान, हांगकांग की यात्रा भी की। उन्नीस सौ पैंसठ में मलेशिया की स्वाधीनता समारोह में भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में भी इन्होंने उपस्थित हुए। फिर मंत्रिमंडल की बात करें तो fakhruddin ali ahmed श्रीमती इंदिरा गांधी के करीबी सहयोगी थे और उनतीस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को उन्होंने संघीय मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने शामिल कर लिया था। उन्हें सिंचाई एवं ऊर्जा मंत्रालय का कार्यभार कैबिनेट मंत्री के रूप में प्राप्त हुआ था और इस प्रकार केंद्रीय मंत्रिमंडल में मुस्लिम वर्ग के प्रतिनिधि में नेतृत्व में इजाफा हुआ और असम राज्य का कोई व्यक्ति पहली बार केंद्रीय मंत्री बनने में सफल रहा।
और राष्ट्रीय राजनीति के शीर्ष पर यह पंडित नेहरू के समय में ही आ गए थे, लेकिन उस समय यह सांसद नहीं थे, असम विधानसभा के प्रतिनिधि थे। जब उन्हें यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में शामिल किया गया तो यह आवश्यक था कि उन्हें अगले छह महीने में संसद के किसी भी सदन की सदस्यता दिलाई जाए और अप्रैल 1966 में आप देखिए वो राज्यसभा में पहुंचे थे। और देखिए आप भी लोक, आप देखते हैं लोकसभा राज्यसभा के सदस्य नहीं हैं, तब आप कैबिनेट मंत्री भी बन सकते हैं, प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन छह महीने के अंदर आप लोगों को क्या करना होता है, सदस्य बनना होता है, चाहे लोकसभा का बनिए चाहे राज्यसभा का बनिए। उन्होंने शिक्षा मंत्री के रूप में आप देखिए 14 नवंबर 1966 से 12 मार्च 1967 तक काम किया। fakhruddin ali ahmed ने असम राज्य की बारपेटा संसदीय सीट से लोकसभा का चुनाव भी लड़ा और विजयी भी हुए। उन्नीस सौ सड़सठ में इस सफलता के बाद उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में शरीक करते हुए औद्योगिक विकास और कंपनी मामलों का मंत्रालय सौंपा गया। और आप देखिए 27 जून 1970 को जब केंद्रीय मंत्रिमंडल में भारी फेरबदल किया गया तो उन्हें खाद्य और कृषि मंत्रालय दिया गया। 1971 के लोकसभा चुनाव में यह पुनः बारपेटा की सीट से निर्वाचित हुए। 3 जुलाई 1974 तक खाद्य कृषि मंत्री के रूप में इनकी सेवाएं जारी रहीं। अब विदेशी यात, विदेश की यात्राएं देखें तो फखरुद्दीन fakhruddin ali ahmed ने यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर रहते हुए पश्चिम Germany, England, Hungary, Bulgaria, Italy, Soviet संघ, फ्रांस, ईरान और श्रीलंका की यात्राएं की। मोरक्को में जब इस्लामिक सम्मेलन हुआ तो यह भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में शामिल हुए। 1971 में वे भारत सरकार के प्रतिनिधि बनकर अरब अमीरात गए ताकि पूर्वी पाकिस्तान में पाकिस्तान द्वारा की गई सैनिक कार्रवाई के संबंध में भारत का पक्ष प्रस्तुत कर सकें। केंद्रीय मंत्री रहते हुए वह वक्फ समिति के सभापति भी बने रहे। 1966 में जब गालिब पुण्यतिथि शताब्दी समारोह दिल्ली में मनाया गया तो fakhruddin ali ahmed ने डॉक्टर जाकिर हुसैन को समारोह समिति का सचिव बनाया। उनके सहयोग से गालिब कॉम्प्लेक्स तथा गालिब म्यूजियम और शोध पुस्तकालय की स्थापना इरविन हॉस्पिटल के निकट की गई। और 23 अगस्त 1973 को प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने गालिब ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया। इसके अलावा मिर्जा गालिब की स्मृति में एक स्वायत्तशासी न्यास की स्थापना भी की गई। अब राष्ट्रपति के रूप में इनका समय देखें तो एक तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है। लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनके निर्वा वही चुनाव करते हैं इनका, उनके द्वारा। और अनुच्छेद अगर बावन पढ़ें तो भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है। अनुच्छेद तिरपन में संघ की कार्यपालिका शक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है। अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के निर्वाचन की क्या रीति होगी उसकी बात की गई है। अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदावधि की बात की गई है। अनुच्छेद संतावन में पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता क्या होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद अंठावन में राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए अर्हताएं क्या होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद उनसठ में राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तों की बात की गई है। अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ प्रतिज्ञान की बात की गई और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग हटाने की जो प्रक्रिया है उसकी बात की गई है। और अनुच्छेद बहत्तर आप लोग देखते हैं ना, ये राष्ट्रपति आदि की कुछ मामलों में दंडादे, दंडादेश के निलंबन, परिभार, लघुकरण की राष्ट्रपति की जो क्षमा दान की शक्ति है उसकी बात की गई है। और राष्ट्रपति की देखिए शपथ कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय का। और ये किसे अपना त्यागपत्र दे सकते हैं? उपराष्ट्रपति साहब को। ये आप लोग याद रखिएगा इसमें। तो 3 जुलाई 1974 को fakhruddin ali ahmed ने केंद्रीय खाद्य एवं कृषि मंत्री के रूप में अपना त्यागपत्र दे दिया और कांग्रेस पार्टी उन्हें अगले उन्हें अगले राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपना प्रत्याशी बनाना चाहती थी और उस समय कांग्रेस बहुत मजबूत स्थिति में थी और इसके प्रस्तावित उम्मीदवार का राष्ट्रपति बनना तय था। और जो केंद्र में रहती है उसका आप देखते हैं अधिक अधिकतर टाइम यही रहता है कि उसी का राष्ट्रपति वो जैसे चाहे बना सकती है। राष्ट्रपति चुनाव का परिणाम 20 अगस्त 1974 को घोषित हुआ। कांग्रेस के प्रत्याशी के रूप में उन्हें विजय प्राप्त हुई। तब उनके प्रतिद्वंदी उम्मीदवार त्रिदीप चौधरी थे और जिन्हें विपक्ष की आठ पार्टियों ने अपना उम्मीदवार बनाया था। फखरुद्दीन fakhruddin ali ahmed को डाले गए वोटों का 80 प्रतिशत मिला था। भारी जीत आप लोग कह सकते हैं। इस चुनाव ने से दोबारा साबित हुआ कि भारत की धर्मनिरपेक्षता सर्वोपरि है। इस प्रकार एक काजी को के पुत्र ने देश का सर्वोच्च पद प्राप्त किया था। उनका राष्ट्रपति निर्वाचित होना कई अल्पसंख्यक समुदाय की जीत थी। इसके, इससे देश में सांप्रदायिक सौहार्द बढ़ा, मुस्लिम वर्ग में बढ़ता असंतोष कम हुआ। राष्ट्रपति नियुक्त होने के समय वे लोकसभा के सदस्य भी थे, इसलिए उन्होंने 21 अगस्त 1974 को लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। और आप देखिए 24 अगस्त 1974 को सुबह 9 बजे फकीर fakhruddin ali ahmed ने भारत के पांचवें राष्ट्रपति के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण की थी। और सर्वोच्च न्यायालय के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश श्री ए एन रे ने इन्हें उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उनके साथियों की उपस्थिति में हिंदी और अंग्रेजी भाषा में राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में शपथ ग्रहण कराई थी और इकतीस तोपों की सलामी के मध्य उन्होंने राष्ट्रपति पद का कार्यभार संभाला था। और वे चौबीस अगस्त 1974 से लेकर 11 फरवरी 1977 तक राष्ट्रपति पद पर रहे। और आप देखेंगे इनके संदेश की बात करें तो फखरुद्दीन अली ने मुस्लिमों को संदेश दिया कि समस्त दुनिया में मुस्लिम मुस्लिमों की अलग अलग भाषा है। उन्होंने उदाहरण देते हुए स्पष्ट किया कि ईरान के लोग पारसियन भाषा बोलते हैं, तुर्की नागरिक टर्किश भाषा बोलते हैं, इंडोनेशिया के मुस्लिम इंडोनेशियाई भाषा बोलते हैं, पंजाब के मुस्लिम पंजाबी बोलते हैं, महाराष्ट्रियन मुस्लिम मराठी भाषा बोलते हैं। और वह इस व्यक्तिगत जीवन में स्वयं भी समस्त भाषाओं का सम्मान करते थे और इनका व्यक्तित्व हिंदुस्तानी संस्कृति का मिला जुला रूप था। इंदिरा गांधी के करीबी इंदिरा गांधी के साथ fakhruddin ali ahmed के सदैव आत्मीय और पारिवारिक संबंध रहे। दोनों एक दूसरे का हृदय से सम्मान करते थे। मंत्री से राष्ट्रपति बनने तक भी इन संबंधों में विश्वास स्नेह बना रहा। और श्रीमती इंदिरा गांधी के पारिवारिक समारोह में भी वह शिरकत जाते थे, शिरकत करते थे। और इसी प्रकार fakhruddin ali ahmed के परिवार में जन्म, मरण, वरण संबंधी अवसरों पर भी श्रीमती इंदिरा गांधी एक आत्मीय जन की भांति उपस्थित रहती थी। और इंदिरा गांधी के पोते राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के जन्मदिन समारोह में भाग लेने जाते थे और इंदिरा गांधी उन्हें घर लाकर ईद के त्यौहार की बधाई भी देती थी। और इसी प्रकार आप देखिए इंदिरा गांधी के जन्मदिन पर वह अपनी बेगम के साथ इंदिरा गांधी के आवास पर बधाई देने जाते थे। और राष्ट्रपति बनने के बाद भी उन्होंने इसका क्रम में कोई व्यक्ति व्यतिक्रम नहीं किया था।
इनके सम्मान की बात करें तो fakhruddin ali ahmed की स्मृति को शाश्वत रखने के उद्देश्य से भारत सरकार ने उनके चित्र से युक्त डाक टिकट भी जारी किया था, ये आप लोग याद रखिएगा। और इनकी अंतिम समय की बात करें तो 11 फरवरी आप देखते हैं कि 1977 की सुबह बाथरूम में हृदयघात का दौरा पड़ने के कारण वह फर्श पर गिर गए थे। फिर सुबह आठ बजे बजकर बावन मिनट पर उनकी मृत्यु हो गई थी। कब? 11 फरवरी 1977 को नई दिल्ली में। ये आप लोग याद रखिएगा इसमें। तो ये अपने कार्यकाल में ही इनकी डेथ हो गई थी, जब ये राष्ट्रपति थे उसी समय इनकी डेथ हो गई थी। तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं कि अली किसकी, fakhruddin ali ahmed की है। इस तरह से राष्ट्रपतियों की श्रृंखला भी चलती रहेगी, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो, किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी हो, आप लोग उसका नाम बता सकते हैं।